Hello friends, welcome back to the my channel, welcome back to the Dahanu kolhapur vlog kaneri math part-2. जैसे कि मैंने आप लोगों को लास्ट व्लॉग में बताया था कि मैं अभी नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ village life और farming life के बारे में शेयर करूंगी, तो बस ये व्लॉग उसी के लिए रहेगा। तो आप देख सकते हो कि पहले विलेज में पानी की तकलीफ़ें हुआ करती थी, बहुत पानी नहीं मिलता था, तो किस तरह से इस पानी को उन लोग उठा कर लेके जाते थे वो शेयर किया है। फिर यहाँ पे गाय वगैरह दिखाई है, बच्चे वगैरह दिखाए हैं। एक ओपन खेत रहता था, मतलब वहाँ तो पुराने ज़माने में तो विलेज में सब खेत वगैरह रहते थे, जहाँ पे गायें चरती थी और जो ग्वाला वगैरह मतलब चरवैये जो रहते थे वो किस तरह से गायों को चरने के लिए छोड़ देते थे और फिर वो बच्चे अपना गेम्स खेल के एंजॉय करके टाइम स्पेंड करते थे। ये ओपन स्पेस गेम है जो बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। आप देख सकते हो कि कैसे वो खुद का टाइम पास कर रहे हैं, वो दिखाया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे एक लेडी है जो झाड़ पे से लीफ को तोड़कर अपने जो बकरियाँ वगैरह है उनके लिए वो चारा बना रही है, मतलब लीफ दे रही है खाने के लिए। और आप देख सकते हो यहाँ पे भैंस वगैरह दिखाई है, भैंस को किस तरह से मतलब बफेलो को चराने के लिए लेके आया है वो दिखाया है। ये ओपन स्पेस आपको सब गांव में ही देखने मिलता है। गांव में अभी भी कुछ कुछ गांव में इतने ओपन स्पेसेस है और ये लाइफ अभी भी गाँवों में अवेलेबल है। यहाँ पे बूढ़े बाबा दिखाए हुए हैं, आप देख सकते हो उनका स्टैचू है। फिर किस तरह से बच्चे खेल खेला करते थे, जैसे कि गिल्ली डंडा हुआ, फिर लगोरी थी, पकड़ा पकड़ी थी, कबड्डी वगैरह थे। जो ओपन स्पेस मतलब मैदान में खेले हुए जो गेम्स रहते थे वो यहाँ पे शेयर किया है। और वाकई में वो टाइम के सब गेम्स इतने अच्छे रहते थे, अपने फिज़िकल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे रहते थे। फिज़िकल हेल्थ, फिज़िकल डेवलपमेंट के लिए यह गेम्स बहुत यूज़फुल रहते थे। वो ज़माने में मोबाइल नहीं था, अभी के बच्चे सिर्फ मोबाइल में रहते हैं और फिज़िकल जो प्लेग्राउंड पे जो गेम खेले जाते हैं वो उनको इतना पता ही नहीं चलता है अभी। लेकिन ये स्पेस कम होने की वजह से ये सब हो रहा है। ठीक है, चलिए village life तो हम देखकर एंजॉय कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो बड़ा सा एक झाड़ है और झाड़ के नीचे कैसे पब्लिक बैठी हुई दिखाई दे रही है। गांव में ऐसे ही रहते थे, झाड़ के जो छाव रहती थी उसके नीचे इस तरह से बैठे रहते थे और उनके जो मतलब एनिमल्स वगैरह रहते थे वो चरने के लिए छोड़ दिए जाते थे खेत के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हो कि बैल दिखाया हुआ है, बैलगाड़ी है जो रियल है, बैलगाड़ी है एक्चुअली में, और जो बैल है वो स्टैचू के बनाए हुए हैं, लेकिन आप बैल की आँख देख सकते हो और बैल को भी देख सकते हो कि कितने रियल लग रहे हैं। बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा कि ये स्टैचू बनाया हुआ है। मतलब मैंने जो फर्स्ट वीडियो में जैसे कहा था कि ये हैट्स ऑफ है उनके काम के लिए, तो रियली में हैट्स ऑफ है। उसके बाद ये छोटा सा एक डस्टबिन था जो मुझे पसंद आया तो मैंने उसको भी शूट में ऐड कर दिया।
और यहाँ से अभी farming life आप देख सकते हो आप कि किस तरह से फार्मर farming करते हैं, वो यहाँ पे टोटली डीप में दिखाया हुआ है। और यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ वीडियो में एक बात शेयर करना चाहूँगी कि जब हम कहीं खाने को जाते हैं तो हम फूड का वेस्टेज करते हैं, जैसे पसंद नहीं आया तो छोड़ दिया वगैरह। लेकिन मैं आप लोगों को इतना ही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप उतना ही फूड मंगाइए पहले कि जितना आप खा सकें, क्योंकि वो एक एक दाना पकाने के लिए इन्हें कितनी मेहनत कर, करनी पड़ती है, कड़ी धूप में इनको मेहनत करनी पड़ती है और इतनी मेहनत के बाद वो एक एक दाना बनता है। तो इनकी मेहनत के लिए तो भी एटलीस्ट हमें ध्यान रखकर फूड को बहुत अच्छे से संभालना रहता है, मतलब उसकी वैल्यू करनी होती है और फूड को हमें वेस्ट नहीं करना है। यही मैं मैसेज आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी। प्लीज़ आप फूड वेस्ट करने के पहले दो तीन बार तो भी एटलीस्ट फार्मर की लाइफ के बारे में और उनके हार्ड वर्क के बारे में ज़रूर सोचिएगा। अब यहाँ पे दिखाया हुआ है कि लोग पानी की वेट कर रहे हैं, बारिश की वेट कर रहे हैं, वो स्टैचू में दिखाया हुआ है। फिर उसके बाद आप पीछे के साइड पे जो ग्रीन दिख रहे देख रहे हो वहाँ पे रियल farming करते हैं वहाँ के लोग। और वहाँ पे जो एक्चुअली में जो बिना केमिकल की जो प्रोडक्ट बनाया जाता है वो वहाँ पे सेल करते हैं, तो वो तो रियल है। उसके बाद इस तरह से स्टैचू दिखाए हुए हैं जो आपको वाकई में देखने पे रियल लगेंगे, लेकिन है स्टैचू। और देखिए ये सब टोटली farming के रिलेटेड है कि पहले कैसे किस तरह से farming की जाती है, तो प्रोडक्ट का जो फाइनल लुक रहता है वहाँ तक का, मतलब जो राइस वगैरह उगाते हैं वहाँ से लेके यहाँ तक का किस तरह से उसका फाइनल प्रोसेस रहता है वो यहाँ पे डिटेल में दिखाया हुआ है। तो चलिए आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिएगा। आगे अगर मुझे कुछ एक्सप्लेन करने जैसा लगा तो मैं आप लोगों को ज़रूर इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। अब यहाँ से village life स्टार्ट होती है कि पहले पुराने ज़माने में गांव में किस तरह से घर हुआ करते थे, उनका कैसा कल्चर हुआ करता था, वो सब यहाँ पे स्टैचू में नरेट किया हुआ है। आप देख सकते हो कि इस तरह से पहले के ज़माने में घर हुआ करते थे, कच्ची मिट्टी के वगैरह। पीछे का बहुत बड़ा एरिया हुआ करता था। उसके बाद इस तरह से पीछे पब्लिक बैठकर काम वगैरह करना या हाथ पैर सेकना वगैरह दिखाया हुआ है। ये लमानी का घर है और आप देख सकते हैं कि एक औरत अपने सिर पर किस तरह से पूरा मतलब लकड़ी का ढेर उठाए हुए आ रही है घर की तरफ, वो नरेट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर दो आदमी दिखाए हुए वेट लिफ्टिंग करते हुए, यानी पहले के ज़माने में वेट लिफ्टिंग, हेल्थ कॉन्शियस ये सब हुआ करता था, वो यहाँ पे नरेट किया हुआ आप देख सकते हो।
वो यहाँ पे बताया हुआ है। और ये झाड़ वगैरह भी लगाए हुए हैं, ये तो ओरिजिनल झाड़ ही है, तो उससे और लुक एनहांस होता है। उसके बाद ये है एक मंदिर और यहाँ पे दिखाया हुआ है कि मंदिर में किस तरह से यहाँ पे प्रवचन वगैरह चलते थे। जैसे कि आप देख सकते हो, ये प्रीच इन अ टेंपल मेंशन किया हुआ है। जैसे मंदिर है, मंदिर के बाहर जो ओटा रहता है उसके ऊपर जो महाराज रहते हैं स्टोरी नरेट करने के लिए, भगवान की जो भी कथाएँ रहते हैं वो हमें नरेट करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। और इस तरह से पब्लिक बाहर मंदिर के बाहर बैठकर भगवान की कथाएँ सुनते हैं, श्रवण करते हैं। वो यहाँ पे बहुत ही सुंदर तरीके से बताया हुआ है। उसके बाद ये एक सिंपल घर दिखाया हुआ है जो सुबह सुबह वासुकी आया करते थे। जो सिर पे आप टोपी देख रहे हैं उन्हें वासुकी कहते हैं, जो सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग के लिए भिक्षा लेने के लिए आते थे तो वो वासुकी आते थे। वो कल्चर दिखाया हुआ है। औरत अपने आंगन में किस तरह से रंगोली वगैरह निकालती थी वो दिखाया हुआ है। उसके बाद इस तरह से गांव में बड़े-बड़े झाड़ हुआ करते थे और इस झाड़ के नीचे सब बैठा बैठते थे। जैसे कि कुछ पंचायत वगैरह रहती है, ग्राम पंचायत वगैरह रहती है, या किसी का कुछ डिस्कशन रहता है, या फिर कोई न्याय करने का रहता है, या तो फिर जैसे अभी के ज़माने में गेट टुगेदर वगैरह करते थे, तो वो ज़माने में इस तरह से झाड़ के नीचे बैठ के एक दूसरे की खुशहाली वगैरह पूछा जाता था। इसे चौक भी कहते हैं, ऐसे चौक में बैठते थे। उसके बाद आप देख सकते हो कि पहले के ज़माने में किस तरह से इस तरह से सब खेल वगैरह आया करते थे गांव में। मैंने मेरे बचपन में इस तरह से भालू का खेल वगैरह देखा है। आप देख सकते हो बच्चे अपने घर से, आंगन से इस खेल को एंजॉय कर रहे हैं, वो दिखाया हुआ है। औरत मतलब कुछ सामान बेचने के लिए जा रही है, पहले के जैसे घी वगैरह बेचने के लिए निकलते थे तो वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। सिर पे घी का टोपला लेकर घी बेचने के लिए ये लेडी जा रही है, वो दिखाया हुआ है। और जब वो जाते थे तो अपने एनिमल्स को लेकर किस तरह से जाते थे वो यहाँ पे दिखाया है। अब यहाँ पे एक और गेट है और गेट के अंदर से आपको और आगे के कल्चर्स और उनके घर और उनके लाइफस्टाइल के बारे में आपको दिखाई देगा। ये है स्नेक गेम। पहले के ज़माने में हम लोग ने तो बहुत देखे हैं, मतलब एक सांप वाला आता है, फिर वो पुंगी बजाता है और इस तरह से सांप के गेम्स वगैरह हुआ करते थे। सांप बाहर आकर डांस करता है, फिर इस तरह से ढोल वगैरह बजाते थे, फिर पैसे कलेक्ट करते थे, वो यहाँ पे दिखाया है। और मैंने तो ये बचपन में रियली देखा हुआ है, एंजॉय किया हुआ है, वो है बहुत अच्छा सा गेम था। मैंने मेरे बचपन में जो देखा है वो मोस्ट ऑफ यहाँ पे नरेट किया हुआ ही है।
ये वीडियो आप बच्चों को ज़रूर दिखाइएगा क्योंकि उनको village life और पहले के ज़माने के जो खेल वगैरह हुआ करते थे वो सब उनको पता चलेगा। उसके बाद इस टायर का गेम तो मोस्ट ऑफ आप सबको पता ही होगा, मैंने मैंने भी खेला है बचपन में। इस तरह से साइकिल के टायर्स वगैरह लेकर इस तरह से करते थे। ये पॉटर का घर दिखाया हुआ है कि वो मिट्टी के बर्तन किस तरह से बनाते थे, कैसी उनकी लाइफस्टाइल थी, कैसे उनके घर थे। आप देख सकते हो किस तरह से वो काम करते थे, वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। पड़ोसियों के घर किस तरह से रहते थे, बाजू बाजू में इस तरह से पड़ोसी के घर रहते थे। आप देख सकते हो घर कितने खुले वगैरह रहते थे। और ये पत्थर से सब चीज़ें बनाते थे, जैसे घर घंटी वगैरह रहती है, पाथर वट करके इनको बोलते हैं। तो उनकी लाइफस्टाइल दिखाई हुई है कि वो पत्थर में से जो मूर्तियाँ बनाते हैं या चीज़ें वगैरह बनाते हैं, जैसे घर घंटी हो गई या दूसरा कुछ पीसने का वगैरह जो पत्थर आता है वो बनाते हैं, उनकी लाइफस्टाइल दिखाई हुई है। बच्चे किस तरह से काम कर रहे हैं वो यहाँ पे दिखाया दिया दिखाया हुआ है। बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं इस वीडियो के अंदर देखने जैसी। और बच्चे तो चलकर एक्चुअली में थक जाएंगे इस वीडियो को देखकर और जगह को देखकर। ये कॉबलर का घर है, किस तरह से वो घर के बाहर आंगन में इस तरह से बैठकर चप्पल वगैरह बनाया करते थे हाथों से, वो दिखाया है। ये स्किन मेकर का है, जो हम लेदर की सब चीज़ें यूज़ करते हैं तो वो किस तरह से बनाते थे उसका यहाँ पे प्रोसीजर दिखाया हुआ है। ये सब बच्चों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि उन्हें ये सब चीज़ें पता नहीं होती है, तो उन्हें ये सब हमें बताना होता है कि इस तरह से भी काम हुआ करता था, इस तरह से पहले के हमारी लाइफस्टाइल थी। आप देख सकते हो कि ये एक प्रीस्ट गुरव का घर है, किस तरह से एंजॉय कर रहे हैं आप देख सकते हो। फैमिली बच्चे को किस तरह से टाइम दिया करते थे, स्पेंड करते थे। अभी तो फ़िलहाल किसी को टाइम होता नहीं है इतना, लेकिन पहले के ज़माने में लोग टाइम निकाला करते थे। उसके बाद ये बुरुड़ का घर है, यानी बाम्बू से जो चीज़ें बनती है उन वो कैसे बनाते थे, उनकी कैसी लाइफस्टाइल थी, वो कैसे काम करते थे, वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। बहुत ही सिंपल सी इनकी लाइफस्टाइल थी, लेकिन बहुत अच्छी थी, शांति भरी हुई लाइफस्टाइल थी। उसके बाद यहाँ पे और जैसे जागरण रहता है, गोंधळ वगैरह करते हैं, मराठी लोगों में ज़्यादा करके गोंधळ वगैरह करते हैं, यानी पूजा वगैरह जो हम करवाते हैं तो किस तरह से हुआ करता था। आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है गोंधळाचा चौक, यानी यहाँ पे गोंधळ वगैरह शादी के बाद पूजा वगैरह जो की जाती है वो यहाँ पे दिखाया है। किस तरह से देखो मा-, जो माता जी वगैरह रहती है उनका इस तरह से भजन वगैरह करते हैं, उसे गोंधळ कहते हैं, वो यहाँ पे नरेट किया हुआ है। बहुत सुंदर सा बनाया हुआ है।
उसके बाद ये है तालीम यानी कुश्ती। यहाँ पे किस तरह से कुश्ती करते थे, खेलते थे, वो तो लिटरली बहुत अच्छा बनाया हुआ है, लेकिन अंधेरे की वजह से वो इतना क्लियर दिखाई नहीं दिया। उसके बाद यहाँ पे घंटा वगैरह बजाते थे। और ये है ग्राम पंचायत आप कह सकते हो, या तो फिर यहाँ पे सब के मतलब कंप्लेंट्स वगैरह रहती थी, जिसके जो प्रॉब्लम्स रहते थे वो यहाँ पे सॉर्ट आउट किए जाते हैं। एक मिनी कोर्ट ही रहता था, जैसे गांव में सब न्याय वगैरह किया जाता था, वो यहाँ पर बैठे रहते न्यायाधीश और यहाँ पे ही न्याय किया जाता था, वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। अब आप देख सकते हो कि एक औरत किस तरह से घरघंटी चला रही है। इसे घरघंटी कहते हैं। पहले के ज़माने में इसी में सब गेहूं चावल वगैरह पीसा करते थे और उसका आटा बनाया जाता था। तभी चक्की वगैरह नहीं हुआ करती थी, घर पे ही हमें अनाज वगैरह पीसना रहता था और उसी की हमें रोटियां वगैरह बनानी रहती थी। ऐसा वो हमारा जो कल्चर था वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। उसके बाद ये गांव का किचन है। आप देख सकते हो कि गांव में इसी तरह से किचन हुआ करता था। नीचे चूल्हे थे, बैठकर आराम से कुकिंग वगैरह की जाती थी। किस तरह से बर्तन वगैरह यूज़ किए जाते थे वो यहाँ पे दिखाया है। ये छोटा सा जो होल है इसके अंदर हल्दी वगैरह मिर्ची वगैरह कूटा करते थे, वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। मैंने ये यूज़ किया है और मेरी दादी के गांव में अभी भी ये चीज़ है और बहुत अच्छा लगता है। मुझे मेरे बचपन की याद आ जाती है इजीली। अब यहाँ पे एक बार्बर दिखाया हुआ है किस तरह से दाढ़ी बाल वगैरह कर रहा है बैठ के, वो यहाँ पे दिखाया है कि पहले के ज़माने में इस तरह से किया जाता था। ये बहुत ही बड़ी जगह है, माउंटेन के वन साइड पे, फिर माउंटेन के अदर साइड पे और दूसरी स्टोरी नरेट है। यानी बच्चे बड़े सब यहाँ पर चल के थक जाएंगे, लेकिन स्पेस कम नहीं पड़ेगी, इतनी बड़ी जगह में बनाया हुआ है। अगर आप चल के थक जाओगे तो भी मेरा वीडियो देखने के लिए बिल्कुल मत थकिएगा, मेरा वीडियो पूरा देखिएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक बाथरूम दिखाया हुआ है। घर के पीछे के साइड पे किस तरह से बाथरूम हुआ करता था, किस तरह से चूल्हे पे पानी गर्म किया करते थे, दो लेडी किस तरह से बच्चे को स्नान करवा रहे हैं, यानी पहले के ज़माने में किस तरह से बाथरूम हुआ करते थे, कैसे स्नान करते थे, वो यहाँ पे नरेट किया हुआ है। आगे जाके ये जो डिलीवरी की हुई जो लेडी रहती है उसकी रूम है, यहाँ झूला है, बेड है लेडी का, बाळंती नीचे खोली, वो यहाँ पे मेंशन किया है। बहुत अच्छे से ये बनाया हुआ है, डेवलप किया हुआ है। उसके बाद ये एक मंदिर है और मंदिर के बाहर की जो स्पेस रहती है, जो ओटा वगैरह रहता है, उस जगह पर किस तरह से गुरुजी बच्चों को पढ़ाया करते थे वो यहाँ पे नरेट किया हुआ है। पहले के ज़माने में स्पेशली स्कूल्स वगैरह नहीं हुआ करती थी, तो मतलब मंदिर के बाहर की जो यू जगह रहती है उसे इस तरह से यूज़ की जाती थी, इस तरह से बच्चों को पढ़ाया जाता था। तो बहुत ही सिंपल सी लाइफ हुआ करती थी, village life, तो वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे कुछ लड़कियाँ हैं जो खेल खेल रही है, वो यहाँ पे दिखाया है।
वीडियो आपको शायद धूप की वजह से क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा क्योंकि बहुत तेज़ धूप थी। मैंने कोशिश तो बहुत की कि वीडियो अच्छे से लूँ, लेकिन फिर भी मेरे मोबाइल पे धूप आने की वजह से कुछ कुछ पार्ट आपको यहाँ पे क्लियरली नहीं दिखाई दे रहे होंगे। So I am very sorry for that. उसके बाद यहाँ पे ये बाज़ार हाट बनाया हुआ है, मतलब बाज़ार कट्टा जैसा है कि गांव में किस तरह से बड़ा बाज़ार लगता था, सब्जियों का, फूलों का वगैरह जो ठेले लगा करते थे वो कैसे थे और किस तरह से उन लोग खरीदी वगैरह करते थे वो है। उसके बाद इस तरह का एक शो रहता था, हॉल के अंदर डिब्बे के अंदर हमें देखना रहता है और हमें उसके अंदर पिक्चर्स वगैरह दिखाया करते थे जो मैंने बचपन में देखे हुए वो है। उसके बाद इस तरह से एक लेडी घर पर आकर कैसे बैंगल्स वगैरह कांच की चूड़ियाँ भरवाते थे वो है यहाँ पर, जो पहले के ज़माने में घर घर आकर इस तरह से कांच की चूड़ियों को भरा करते थे वो यहाँ पे दिखाया है। कभी कोई बाज़ार गया तो वहाँ कांच की चूड़ियाँ पहन के आता था, या तो फिर घर घर इस तरह से टोपले में कांच की चूड़ियाँ लाया करते थे और उनको पहनाया करते थे। उसके बाद ये है शिम्पीचे घर, यानी जो टेलर्स हुआ करते थे उनके घर, उन किस तरह से इस तरह से घर के बाहर वो मशीन वगैरह लगाकर कपड़े वगैरह सिला करते थे वो यहाँ पे दिखाया है। उसके बाद लेडी दिखाई हुई है और उसके साथ उसकी लड़की दिखाई हुई है, मतलब मंदिर है और वो कैसे मंदिर में सज धज कर इस तरह से पूजा करने आते थे वो यहाँ पे नरेट किया हुआ है। उसके बाद मंदिर के बाहर की साइड पे जो जगह वगैरह रहती थी वहाँ पर किस तरह से बैठते थे, खेलते थे, छुपा छुपी वगैरह खेलते थे वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। इस तरह से लड़का छुपा हुआ है छुपा छुपी खेलने के लिए, वो यहाँ पे दिखाया है। ये ये कॉटन है कापूस, जिससे हमारी गादियाँ वगैरह बनती थी पहले के ज़माने में, वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। और उसके बाद ये जो बर्तन वगैरह बनते थे तांबे पीतल के वगैरह, तो किस तरह से स्टोर रिपेयरिंग का है, तांबे पीतल का बर्तन को ठोक ठाक कर बनाया, ठीक किया जाता था, बनाते थे वो है। उसके बाद यहाँ पे छतरी रिपेयरिंग का काम है, कैसे एक साइड पे छतरी वगैरह रिपेयर करते थे, बच्चे गोटियाँ वगैरह कंचे वगैरह बोलते हैं वो खेला करते थे, वो यहाँ पे गेम दिखाया है।
उसके बाद जो मतलब ये लोहे का काम वगैरह करते थे उनका यहाँ पे दिखाया किस तरह से ऐसा मतलब आग में लोहे को मेल्ट करके एक शेप वगैरह देते हैं, वो दिखाया है। उसके बाद जो डेली के जो village life के कामकाज वगैरह रहते थे वो यहाँ पे नरेट किया है कि क्या क्या वो लोग किस तरह से बनाते थे, मतलब उनका पूरा दिन का जो एक्टिविटीज़ वगैरह रहता था, क्या रहता था, कैसा रहता था, वो यहाँ पे है। आप देख सकते हो बैलगाड़ी का जो हैंडल रहता है उस पर दो बच्चे बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं सीसॉ करते हुए। पहले के ज़माने का जो सी शीशा था वो यहाँ पे है। उसके बाद ये माली का घर है, जो मतलब फूल वगैरह का जो उनका कामकाज रहता है उनका ये घर है। बाग बगीचा संभालना, फूल वगैरह बनाना, माला वगैरह बनाना, उनका ये ऐसे इस तरह से सुंदर घर है। आप देख सकते हो कि लेडी हार बना रही है, वो यहाँ पे नरेट किया हुआ है। अब यहाँ पे एक आदमी यहाँ पे तुतारी बोलते हैं, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, वो बजा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि भजन मंडली भगवान के मंदिर में किस तरह से भजन कर रहे हैं, छोटे बड़े सब, मंजीराज है, ढोल है, वो किस तरह से बजा रहे हैं, ताल वगैरह बजाकर, वीणा वगैरह है उनके हाथ में, वो कैसे बजा रहे हैं और कैसे भजन कर रहे हैं वो दिखाया है। विट्ठल मंदिर दिखाया हुआ है। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ओपन गेम ग्राउंड के बारे में बताया था, उसमें से ये एक गेम है लगोरी, जो यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं। तो बस दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं स्टॉप करती हूँ क्योंकि वीडियो हो चुका है लंबा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you.